दोस्तों मैं अपने चैनल आएपी एड़ुटर में एर्वोकेट अजय मताब सुमन आप लोगों का स्वागत करता हूँ आज मैं इस सीरीज में सुप्रिम कोर्ट के जितने जज्जमेंट से उनको मैं प्रस्तूत करने की कोशिश करूँगा तो यह मेरी अलग स्रिंखला है जिसमें इंटिलेक्श्वल प्रपाटी से समंधित जितने भी ओनेवल सुप्रिम कोर्ट अफ इंडिया का जज्जमेंट है उनको मैं लाने की कोशिश करूँगा तो उस स्रिंखला की मेरी पहली कोशिश है यह जज्जमेंट है के यार चेटियार वर्सेस श्री अमबाल एंड कंपनी तो यह ओनेवल सुप्रिम कोर्ट अफ इंडिया दोरा पास किया गया था तो इसके जो इंपॉटेंट पॉइंट थे उस पे कोर्ट ने यह अबजर्ब किया कि जब दो टेर्ड मार्ग को कंपेर किया जाता है तो उसके इसेंसिल फीचर दिखे जाते हैं और कोर्ट ने यह कहा कि यह कोई जोड़ी नहीं है कि दो टेर्ड मार्ग को कंपेर करने के लिए जो अकुलर टेस्ट है अकुलर मतब दिखने में वही क्योल टेस्ट है वो अपने आप में काफी है कोट ने कहा कि दो टेर्ड मार्क सिमलर हो सकते हैं ज़िए वो कानों से भी सुनने में सिमलर लगें इसमें कोट ने यह भी फाइंडिंग दिया कि केवल इस बात से कि दो टेर्ड मार्क के मिनिंग अलग है इस बात से जो टेर्ड मार्क है वो डिफरेंट नहीं हो जाता यदि किसी ट्रेड मार्क में कुछ पिक्टोरियल डिवाइस का इस्तिमाल किये जाता है तो भी confusion and deception की संभावना हो सकती है और अंत में कोट नहीं ये कहा कि ये special leave petition में article 136 में जो सुप्रिम कोट में फाइल की गई थी उसमें कहा कि ये जो appellant है उसके उपर ओनस है कि प्रूव करें कि जो हाई कोट की judgment है वो गलत है तो अब जो chain of litigation में बतायता हूं ये जो appellant है वो उसने टेर मार्क अंडाल है उसके registration के लिए अपलाई किया था और ये जो अंडाल है ये असल में वेश्नवाइट वुमन संत थी South India में ये जिसे North India में मीरा है जिनको किष्ण की बहुत बड़ी भक्त माना जाता है उसी तरह से अंडाल को भी बहुत बड़ा विश्नुशंत माना जाता है और उनकी तुलना मीरा से की जाती है ये भी इस्तरी थी जो रिश्पोंडन था वो उपनेंट था उसने अपोज किया था और उसने किलेम किया था कि वो ट्रेड मार्क अमबाल का प्रोप्राइटर है तो जो अमबाल सब्द है ये भगवान शीव है उनकी companion है, उनकी शाषचरी हैं, तो यह देवी हैं, जबकि जो स्री अंडाल हैं, जिसके लिए application डाला गया था, यह इस्त्री संत हैं. उपोजिशन को रजिस्टार और टेर मार्क ने डिश्मिस कर दिया, उससे खिलाफ अपील गई सिंगल जज के पास, तो सिंगल जज ने रजिस्टार के ओडर को सेट एसाइड कर दिया, तो सिंगल जज के ओड़रे खिलाफ डिविजन बेंच में अपील गई और डिविजिन बेंच ने, सिंगल जज के ओड़र को परकरा रखा, तो इस ओड़रे खिलाफ अनेबल सुपरिम कोर्ट अफ इंदिया में अपील आई थी, तो इस तर से chain दिखेँंगे, आपिलेंट श्री अंडाल टेड मार्क के लिए अपलाई किया उसको डिस्पॉंडेंट ने जो अपॉनेंट था उसने अपोज किया स्री अमबाल सब्द के बेस पे रजिस्टार अफ टेड मार्क ने अपोजिशन खारीज कर दी उससे खिलाफ अपॉनेंट ने सिंगल जज्ज के पास अपील रिश्टार टेड मार्क का अउलर था उसको सेटिसाइड कर दिया और उससे खिलाफ जो अप्लिकेंट था उसने डिविजन बेंच में अपील की तो डिविजन बेंच ने अपील को डिस्मिस कर दिया उसी खिलाफ यह जो अप्लिक अपिलेंट है वो इनफेक्ट पॉर्ट में यह अपील डाली तो यह पार्टी का नाम है के आर चिन्ना किष्ना चेटियार और जो रिस्पॉंडेंट है जो कि ऑपनेंट था इसका नाम है स्री आमबाल एंड कंपनी जज्जमेंट आई थी 14 अपरेल 1969 को इसको यह बहुत पुरानी जज्जमेंट है फिर भी इसको बहुत ज़दा इस्तेमाल किया आता है इसमें ओनेवल जज्ज तीन जज्ज थे बच्छावत देन शीकरी ओनेवल जस्टिस देन शीकरी एसम देन अरामा सावमी भी तो यह तीन जज्ज थे और इसका एक्विलेंट साइटेसेंट आपको मिल जाएगा AIR 1970 146, 1970 SCR 1290 and 1969 SCC Volume 2 Page 131 तो यह इसके इक्विलेंट साइटेसंस है और इसको फाइल किया गया था इस सीविल अपील नंबर था 749 of 1966 तो आप केस देखेंगे कि यहाँ पे जो आपिलेंट है जो की आप्लिकेंट भी है जो रधा एन कंपनी के नाम से अपना काम करता था जब कि जो दुसरी पार्टी थी आपणेंट वो अमबाल एन कंपनी के नाम से केस करता था तो 10 मार्च 1958 को आपिलेंट ने अप्लिकेशन फाइल की 183961 फोर रिजिस्टेशन आप टेंड मार्क सनफ और उसका जो टेंड मार्क था वो अंडाल था जो वो मनाइट जो की वेशनवाइट संत थी उसके ना पिकिया था तो दूसरी यो जो दूसरी पार्टी है उपनेंट इसने कहा था कि वो रिजिस्टर प्रोप्राइटर है टेंड मार्क अंबाल का स्री अंबाल अंडर नुबर 126808 और 146291 अब यह जो टेंड मार्क था अंबाल श्री अंबाल यह इनफेक्ट कंपोजित टेंड मार्क था और इसमें एक डिवाइस भी थी दी सेंटर पैनेल कंटेंज और पिक्चर ऑफ गौड़ेश श्री अंडाल उसी तरह से जो अप्लिकेंट था उसका भी उसके भी टेंड मार्क में जो उसके जो आप देखेंगे जो आप्लिकेंट है उसका टेर्मक्स स्री अंडाल था तो उसमें स्री अंडाल वोमन गौड़ेस थी उनका पिक्चर लगा हुआ था और उसी तरीके से आप देखेंगे स्री अंबाल यहाँ भी जो गौड़ेस हैं गौड़ेस श्री अंबाल सीटे अप देख toda गलोब फलाटिंग वाटर उqu牡ाल तो यहाँ भी जो श्री अंडाल गौड़ेस हैं उनके उनके पिक्चर का इस्तेमाल किया गया था और अप्लिकेशन श्री अंडाल, उसमें भी device of woman, जो woman god था, उनका इस्तितबाल किया गया था जो shri अंडाल है, court ने उने लिखा कि जो shri अंडाल और shri अंबाल है वो डो different आँ देविया है, जो shri अंडाल है ये वेश्नवाइट women center है, जबकी जो shri अंबाल है, वो शीव की consort है तो जिस तरह से मैंने बताया जो श्री अंडाल है इनको मीरा की तरह भक्त मना जाता है विश्नु का South India में और जो श्री अंबाल है ये शीव की woman company मने जाती है तो ये टेर्मक फाइल किया गया opposition on the basis of श्री अंबाल तो आप दिखेंगे कोट ने रिष्टार ने कहा word always talks more than the device because it is generally by the word part of the composite mark that order will be given तो रिष्टार ने कहा था जो सब्द है वो जदा important role play करते हैं लेकिन उसने ये बोलना the sound of अंबाल does not so nearly resemble the sound of अंडाल लेकिन रिष्टार ने कहा रिष्टार ने दो चीज़ें कहीं यहां पर बड़ी महत्पून है पहली बात ये कहा कि जो सब्द है वो device से जदा important होते हैं और जदा important role play करते हैं लेकिन आंतने फाइंडिंग दी कि जो जो sound अंबाल है ये अंडाल से मिलता जूता नहीं है तो इस कारण से उसने opposition खारीज कर दी उससे खिलाफ opponent ने appeal फाइल की तो appeal में single judge ने कहा the word अंबाल अंडाल have such great phonetic similarity that they are undistinguishable having the same sound and pronunciation application तो हाइकोट ने कहा कि जो सब अंबाल और अंडाल हैं ये phonetically similar है और बिल्कुल सुनने में एक जैसे लगते हैं और इस कारण से उसने appeal allowed कर दिया और जो appealant की application थी उसको reject कर दी उसके खिलाफ अपील फाइल की गई तो appeal में कोट ने शुरवात में ही यहां पर देखेंगे की यहां पर एक finding दी it is for the court to decide the question of comparison of competing mark as a whole and their distinctive is an essential feature तो यहां पर court ने एक और इसु दिया है कि कोई trademark deceptively similar है कि नहीं यह जो issue है यह court decide करेगी तो यह यह भी बड़ा important finding है यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि यह एक important note है कि in fact court है court को ही decide करना है division bench ने यह भी कहा कि there is no evidence of actual confusion but that might be due to the fact that appellant trade is not long not long standing तो court ने division bench ने कहा कि जो honorable Supreme Court है उस ना उजर्ब किया कि जो honorable division bench और single judge की finding है कि कोई real real में actual confusion का यहां पर evidence नहीं है और यह दों trade mark दिखने में समान भी नहीं है but ocular compression is not the always decisive test the resemblance between the two trade marks must be considered with reference to ear as well as eye there is a close affinity in the sound between ambal and undal तो Supreme Court ने जो single judge और division bench की finding है उसको यहां पर return किया कि we are satisfied that there is a real danger of confusion और यह भी कहा there is no visual resemblance between the two trade marks but ocular compression is not always the decisive test the resemblance of the mark must be considered with reference to ear as well as eye मत्तर जो दो तेर मार्ख हैं उनको वो दिखने में कैसे लगते हैं और कानों से सुनने में कैसे लगते हैं दोनों aspect को दिखना चाहिए और फिर court ने coca cola company और pepsi coca company के case को यहां पे distinguish किया और कहा कि coca cola और pepsi cola matter में जो सब्द coca है वो important नहीं था वो common to trade था non-distinguishing feature था जबकि distinguishing feature वहां पे pepsi और coca हैं तो जो cola सब्द हैं यह उतने important नहीं है इसलिए compression pepsi और coca में किया गया था तो इसी तरह से इस case में सब्द है स्री अंडाल और स्री अंबाल तो जो स्री सब्द है उसको that may be considered as common use यदि फिर भी यदि हम अंबाल और अंडाल की तुलना करें तो यह दोनों को दोनों deceptively similar in sound हैं तो यहां पे concrete finding आ गई कि चुकी कानों से सुनने में अंबाल और अंडाल दोनों सेम लगते हैं और court ने कहा the name अंडाल does not cease to be deceptively similar because it is used in conjunction with pictorial device और court ने यह कहा कि यह सब्द है यह केवल इस बात से अलग नहीं हो जाता कि इस सब्द के साथ pictorial device का इस्तिमाल किया जा रहा है इसमें बात में जो अप्लिकेंट के council थे उन्हें कहा था कि जो वर्ड अंबाल और अंडाल हैं दोनों के अलग इसलिए दोनों को दोनों बिल्कुल डिफरेंट है और यदि कोई एक्सिडेंटल फॉन्डिकल सेमिलार्टी है इसे कन्फिजर नहीं होगा तो कोट ने यह कहा सुप्रिम कोट ने इस आर्गमेंट को सही नहीं माना हो कहा कि जो हिंदू है वो साथ इंडिया में सायद अंब और अंडाल का मतलब सही तरीके से जानते हों लेकिन बहुत सारे कस्टमर जो क्रिस्टन हैं पार्सी हैं मुसलीम हैं और बाकी अदर रिलिजन के हैं और जो साथ इंडिया के बाहर हैं वो सायद इसका मतलब ठीक से नहीं समझते हैं The customer who are not Hindu, who do not belong to South India, may not know the difference between the word अंडाल and Shri Ambal. The word have no direct reference to character and quality of the snuff. The customer who use the respondent's goodwill have a recollection that they are known by word अंबाल. तो कोट ने कहा कि confusion हो सकता है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो हिंदू जो South India में नहीं रहते हैं वो यदि एक सब्सुने तो एक सब्से दूसरा सब्द हैं उसके बारे में confusion हो सकते हैं. इस कारण से केवल इस बात से कि जो स्री अंबाल हैं वो शेवाइट डेटी हैं और जो स्री अंडाल हैं वो व्यशनवाइट डेटी हैं इस चीज़ से confusion की संभावना कम नहीं होती. तो इस तरीके से कोट ने फैंडिंग दे दी कि जो डिविजन बेंज का ओडर है वो सही हैं. अब इसमें एक और इंपोर्टेंट आया कि जो इसी बीच में जो अप्लिकेंट था उसने एक टेटमार्क राधा स्री अंडाल अप्लिकेशन फाइल कर दिया था. The court ने कहा, it was argued that there was no fanatic similarity between Shri Ambal and Radha Shri Andal. And use of expression Radha Shri Andal was not likely to lead to confusion. The division bench found force in argument. But as the matter is sub-judice, we express no opinion on it. तो इसमें एक issue यह भी आया था, जिसको Honorable Supreme Court India ने केवल यह observe करिया किया था, कि Honorable Division Bench ने यह माना था, इस argument में force को माना था, जो applicant का दूसरा trademark है, Radha Shri Andal, वो opponent के trademark Shri Ambal से उतना मिलता जुलता नहीं है. तो Honorable Supreme Court of India ने एक केवल observe किया, लेकिन कोई finding दी नहीं. तो इस तरीके से यहाँ पे जो issue था, Shri Ambal और Shri Andal का था, हानकि applicant ने राधा Shri Andal भी अप्लाई कर दिया था, तो वो issue इस court ने decide नहीं किया, यहाँ पे केवल Shri Ambal और Shri Andal with pictorial device of women's sons और dateys यूज़ किये गये थे, तो court ने कहा कि यद्पि दुनों का मतलब अलग होते हैं, यद्पि दुनों टेर मार्च में अलग-अलग pictorial device का इस्तिमाल हुआ था, फिर भी दुनों का टेर मार्q हैं, वो अलग हैं. वो सॉरी वो बिल्कुल मिलते जुलते हैं क्योंकि दिखने में टेर्मार्क अलग हो सकते हैं लेकिन सुनने में यह टेर्मार्क सेम हैं तो इस तरीके से ओनेवल सुप्रिम कोर्ट ने यह फाइंडिंग दी और एक और भी फाइंडिंग दी थी कोर्ट ने कहा था कि टेर्मार् तो किस trade mark में क्या distinctive and essential feature है यह court को निधायद करना होता है तो यह सारे issue है जो अब तक चले आ रहे हैं और आज तक लैंड मार्क है और फॉलो की जा रहा है तो जो भी IPR में इंट्रेस्टेड है मेरे हिसाब से उसको यह judgment दनना चाहिए और इसलिए मैंने यह स्रिंखला के सुरवाद की है इस judgment के साथ आगे भी Supreme Court की judgment दलाता रहूंगा आप लोगों ने सुना इसके लिए आप लोगो का धन्यवाद